जिला चम्बा में हुई मुस्लाधार बारिश के बाद हर जगह तबाही का मंजर देखने को मिल रहा है। बारिश के कहट से अब हर कोई चिंतित दिखाई दि रहा है। जिला चम्बा के तहट आने वाले चम्बा तीसा मुख्यमार्क पर रामपोर में स्थेद। इंट्रो लॉकिंग कमपनी में देर रात ओहुई भारी बारिश के बाद भूस खलन हो गया जिस कारण की कमपनी को काफी नुकसान पहुंच रहा है मलबा आने से कमपनी की कई मशीने वल में बिदब कई वर लाखो रुपए का नुकसान कमपनी के संशालक को हुआ इस बारे म कमपनी में कारे राविश कुमार ने ज्रानकारी देते हुई बताया कि भारी बारिश शोने से उन्हें काफी नुकसान पहुंच रहे हैं उन्होंने कहा कि उन्होंने इसकी सूचना राजस्वविभाग को दे दी है राजस्वविभाग की ओर से पटवारी मौके पर पहुं सार की परिश्यान युगास साम्हाना करना पड़ी। में हमारे मसीनरी को भी बहुत नुक्सान पहुंचा है। क्या आपने इसकी सुचना राजर से विभाकों और पटवारी सर को पुंचवा दिये हुआ पे। लेकिन अभी तक कोई रिस्पॉंस नहीं मिला है उनकी तरफ से अभी हमें। तो प्लेज जल्दी से जल्दी कारवाई करें जिससे की जो भी नुक्सान हुआ है उसकी बरपाई हो सके। लाइफ टाइम्स टीवी के लिए भत्यात से महमद आशिक के रेपोट। हर हफ्ते केवल लाइफ डाइम्स टीवी पर आप भी अपने विधायक के कारेकाल पर टिपनी करना चाहे। तो हमें भेज़रे अपना वीडियो ब्यासी एकसो अठान में 00003 या ब्यासी एकसो अठान में 00004 आपके विधायक ने पिछले चार साल में क्या कुछ किया ? क्या मुकमल हुआ और किसे किया दर्किना ? चनता से कितना रहा सरवकार और क्या रही विधास के रफ्तार ? लाइट टाइम्स टीवी दिखा रहा है हर एक विधायक का रेपोर्ट कार्ड खास वीडियो सीरीज में देखिए आपके विधान सबा इलाके में विकास के दावे और उन पर विपक्षियों का पलटवार शाथी इलाके के निश्पक्ष लोगों की निश्पक्ष रॉय भी हर हफते केवल लाइट डाइम्स टीवी पर आप भी अपने विधायक के कारेकाल पर टिपनी करना चाहे तो हमें भेज़रे अपना वीडियो ब्यासी एक सो अठान में 00003 या ब्यासी एक सो अठान में 00004